आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि प्रिय छात्रों आप जानते हैं कि 12 तारीख को आपका एनएएस का टेस्ट है, तो उसमें विज्ञान के जो भी प्रश्न आ सकते हैं तो उसके लिए हम आपको इम्पोर्टेंट वीडियो में मतलब इन वीडियो में इम्पोर्टेंट प्रश्न दे रहे हैं। आपने इन सभी वीडियो को देख लिया तो आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा और 10 से 12 के प्रश्न तो आपको जैसे के तैसे मिल जाएंगे। और हम आपको समझा रहे हैं, रटवा नहीं, रटी हुई चीज़ भूल जाती है। आपने एक प्रश्न का उत्तर कितनी बार याद, याद, याद करते हो, भूल जाते हो, तो आपको रटना नहीं है, हम आपको समझा रहे हैं। तो जहां हमने पुराना वीडियो एंड किया था वहां से आप हम आपको प्रश्न समझाना शुरू करेंगे। तो हमने आपको कहां तक समझा दिए थे, तो प्रिय छात्रों यहाँ अपना एक प्रश्न यहाँ तक हम पहुँच गए थे। अब इससे आगे हमें हल करना है, ठीक है। तो प्रिय छात्रों देखो, बहुत सरल रूप में हम आपको समझा रहे हैं, तो देखें आप क्या है प्रश्न कह रहा है आपसे कि सोडियम क्लोराइड, भाई साहब सोडियम क्लोराइड माना होता है, होता है क्या? सोडियम क्लोराइड माना होता है नमक, घर में आपके नमक है, सब्जी में डालने वाला वो होता। फिर कह रहा है कि ये सिल्वर नाइट्रेट माने ए जी एन ओ थ्री के जलीय विलयन से अभिक्रिया करता है, तो क्या होगा, तो क्या होगा? तो समझो बात, इसको आप अपने स्कूल में प्रयोग करना, स्कूल में प्रयोग करना, अपने घर पे स्कूल में करना, ठीक है। तो स्कूल में देखो नमक होगा, ठीक है। तो आप क्या करें, एक ऐसा बीकर ले लें, बीकर तुमने बड़ा बना दिया, इसे आपको सही दिखे, और फिर इसमें क्या करें आप ए जी एन ओ थ्री माना होता है सिल्वर नाइट्रेट, ए जी माना होता है चांदी, ठीक है। तो आप सिल्वर नाइट्रेट इसमें आपने भर दिया, और सिल्वर नाइट्रेट भरने के बाद आपने इसमें नमक डाला, क्या डाला, नमक। तो जो एजी है, एजी क्या होती है आप सभी जानते हैं, एजी माना होता है चांदी, चांदी। तो यहां पर, यहां पर जो है चांदी जम जाएगी, एकदम ये चमकने लगेगा चांदी जैसा, ये बर्तन जो है नीचे चमकने लगेगा, ठीक है। जैसे आपने दर्पण देखा होगा, दर्पण आप अपना मुंह देखते हैं तो पीछे वो चांदी ही पुती रहती है, ठीक है। तो जो एजी है वो यहाँ ए जी एन ओ थ्री, तो एजी जो है यहाँ पर जम जाती है, ठीक है। तो जम जाती है उसे बोलते हैं अवक्षेप बनना। क्या बोलते हैं, अवक्षेप बनना। तो अवक्षेप बनना माने अवक्षेपण होना, तो चांदी का ये यहाँ पर अवक्षेपण हो जाता है। अब दूसरी बात, एन ए है, एन ए जो है NO3 से मिल जाता है और जो Cl है वो Ag से मिल जाता है। तो माने जो अवक्षेपण है वो सिल्वर क्लोराइड का बना। माने किसी को जो सोडियम क्लोराइड जो नमक है इसने उसको भगा दिया, उसने चांदी को भगा दिया, माने विस्थापन भी कर दिया, माने इसने विस्थापन भी कर दिया है, ठीक है, ठीक है। तो देखो, तो इसमें देखो दो ही विस्थापन भी हो रहा है, दो ही विस्थापन होने के अलावा इसमें अवक्षेप भी बन रहा है, क्योंकि विस्थापन कर रहा है, भगा रहा है। तो इस तरह आप देखें पहला और तीसरा कहाँ लिखा हुआ है, तो पहला और तीसरा जो है आपका ये वाला सही है, ये वाला सही है, ठीक है। माने अवक्षेप बन रहा है तो ये अवक्षेपण अभिक्रिया होती है और ये सोडियम एजी को यहाँ पर विस्थापित कर रहा है और एजी भी विस्थापित कर रहा है। समझो बात, एजी भी Na को हटा रहा है और Cl बन रहा है। माने तो ए, माने ये मान लो कि हम कहीं गए, हमारी भी इच्छा थी उस कुर्सी पर बैठने की और उसकी भी इच्छा थी कि हम उस कुर्सी पर बैठ जाएं, ठीक है। तो ये द्विविस्थापन बोलेंगे। देखो इसको और समझो, आप समझने का पूरा प्रयास करो बच्चों। माने दो ए, दो कुर्सी हैं, दो कुर्सी हैं, एक तो स्थिति ये बन सकती है कि यहाँ का लड़का यहाँ जाए और इसकी इच्छा नहीं है उठने की, तो वो विस्थापन। लेकिन इसकी इच्छा है हम यहाँ आ जाए, हम यहाँ आ जाएं और एक दूसरे से कह नहीं पा रहे हैं, और बाई चांस बात चल जाए तो भाई साहब यहाँ बैठ जाए तो ये यहाँ बैठ जाएगा और ये यहाँ बैठ जाएगा, तो इसे बोलेंगे द्विविस्थापन। वही यहाँ पर हुआ है द्विविस्थापन, ठीक है। तो प्रिय बच्चों, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, इसी तरह वीडियो आपको मिलते रहते हैं। अब आपका अगला प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है। आपने बच्चों कभी चिप्स तो खाए होंगे, चिप्स नहीं कोई नमकीन खाई है, कोई भी नमकीन खाई हो आपने, नमकीन कुछ भी खाई हो, चिप्स तो लिख दिया उसने, कोई भी नमकीन खाई हो जो कि चिप्स हो सकती है, इनका जो पैकेट है बहुत फूला रहता है, बहुत फूला रहता है। आप क्या करना, दो पैकेट ले आना, एक में आप उसमें छिद्र कर देना, तो उसमें जो नाइट्रोजन गैस भरी है, जो आपके पास चिप्स है, इसके अंदर बच्चों नाइट्रोजन गैस भरी रहती है। नाइट्रोजन गैस क्या करती है, इसको सड़ने से बचाती है, इसको विकृत गंधी होने से बचाती है। विकृत गंधी माने खराब हो जाना, उसकी गंध, गंध खराब हो जाती है। अभी सुगंध आती है, फिर खाओगे बदबू आने लगेगी, तो वो कैसी हो जाती है, विकृत गंधी हो जाती है। तो आलू के चिप्स में जो नाइट्रोजन गैस भरी जाती है जिससे कि ये ना हो, वह विकृत गंधी ना हो, माने जो चिप्स हैं आपके वो खराब ना हो, इसलिए उसमें नाइट्रोजन भरते हैं। खराब होने को कहते हैं विकृत गंधी। तो माने क्या हुआ, नाइट्रोजन गैस इसलिए भरी रहती है क्योंकि विकृत गंधिता रोकने के लिए। कक्षा दस में यह प्रश्न हमेशा आता है, वार्षिक परीक्षा में यह प्रश्न आता है कि विकृत गंधिता किसे कहते हैं। जब चिप्स या नमकीन को, जब चिप्स या नमकीन को खराब होने से बचाने के लिए उसमें नाइट्रोजन गैस भर दी जाती है, उसे विकृत गंधिता कहते हैं। इससे वह खराब नहीं होती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं अपन, इसको समझो। दो अलग-अलग ऑक्साइड हैं बच्चों, दो अलग-अलग ऑक्साइड हैं, एक पी है एक क्यू है, ऑक्साइड है। तो पी और क्यू की अभिक्रिया निम्नलिखित है। तो जो पी है बच्चों आपका, जो आपका एच सी एल से क्रिया करता है, परंतु एन ए ओ एच से नहीं करता, ध्यान रखना। फिर आपका एक क्यू पदार्थ है जो कि एच सी एल से क्रिया करता है और N A H, N A O H से भी करता है। तो बच्चों समझो, देखो जो क्यू पदार्थ है ये अम्ल से भी क्रिया करता है और क्षार से भी क्रिया करता है। ये बच्चों होता है अम्ल और ये होता है आपका क्षार। माने जो आपका क्यू है ये हो गया आपका उभयधर्मी, क्योंकि दोनों से क्रिया कर रहा है, उभय माने दोनों, उभय माने दोनों, तो, तो आपका क्यू आपका हो गया उभयधर्मी हो गया। और यहां पर लिखा क्या है, क्यू उभयधर्मी हो गया आपका। अब जो पी है आपका, जो पी है, पी है जो अम्ल से क्रिया कर रहा है, पी अम्ल से क्रिया कर रहा है, पी अम्ल से क्रिया कर रहा है तो ये कैसा होगा, ये क्षारक होगा, ये अम्ल है, समझ गया बात। अम्ल से कोई क्रिया करेगा तो क्षारक ही तो होगा, ठीक है। तो ये आपका पी क्षारक हो गया और क्यू उभयधर्मी हो गया। ऐसा आपका विकल्प कौन सा है वो अपन देख लेते हैं। तो क्यू उभयधर्मी है और पी क्षारक है, इस तरह आपका जो विकल्प है ये चौथा वाला सही निकलता है। पी आपका क्षारक हो गया, क्यू आपका उभयधर्मी हो गया। पी क्षारक इसलिए है क्योंकि अम्ल से क्रिया कर रहा है, क्यू उभयधर्मी इसलिए है क्योंकि ये अम्ल से भी क्रिया कर रहा है और क्षार से भी क्रिया कर रहा है। अब बच्चों अगला प्रश्न अपन देख लेते हैं।
आर एक सफेद पदार्थ है, आर एक सफेद पदार्थ है जो कि केक बनाने में प्रयुक्त होता है। तो बच्चों ये आपको पता होना चाहिए केक किससे बनाया जाता है। केक माना होता है ब्रेड, नहीं, केक माना नहीं होता, केक भी बनती है और ब्रेड भी बनती है। किससे बनती है? ये बनती है आपकी N A H C O three से। केक और ब्रेड आपकी N A H C O three से बनती है, ठीक है। गर्म करने पर है कार्बन डाइऑक्साइड, माने इसको गर्म करते हैं, इसको गर्म करते हैं तो क्या बनता है? ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनाता है, ये वाला कार्बन डाइऑक्साइड गैस, जलवाष्प एवं एक पदार्थ जो है, एक ठोस पदार्थ है जो एस देता है, तो आपको दिख रहा है, ठीक है। तो ये क्या है इसको समझ लेते हैं अपन। तो यहाँ तो स्पष्ट हो गया N S C O three. तो देखो यहाँ आपका जो विकल्प है ये तो दिख रहा है N H C O three, पहले ही स्पष्ट लिखा हुआ कि आर एक सफेद पदार्थ है जो केक बनाने में प्रयुक्त होता है। भाई साहब केक बनाने में या ब्रेड बनाने में N H C O three प्रयुक्त होता है। तो आपका ये, और ये आपका सोडियम कार्बोनेट लिखा हुआ है, ठीक है। ये कैसा होता है? क्षारक प्रकृति का होता है। अब बच्चों आपके सामने जल के एक मोल में परमाणुओं की संख्या होगी। तो प्रिय छात्रों हमने पुराने वीडियो में आपको बताया था कि एक मोल में कितने परमाणु या अणु आयन होते हैं, तो छह दशमलव जीरो दो दो गुणित दस पे घात तेईस होते हैं। ये बताया था हमने आपको कि कार्बन बारह के बारह ग्राम में एक मोल में छह दशमलव जीरो बाईस गुणित दस पे घात तेईस अणु या परमाणु आयन होते हैं, उतने ही किसी, उतने ही किसी के पास होंगे एक मोल में। तो ये संख्या कहाँ पर लिखी हुई है? तो ये आपकी लिखी हुई है, ये वाला आपका उत्तर सही हो गया है। अब है अत्यंत विषैली गैस ओजोन। तो बच्चों पता है आपको जो ओजोन गैस होती है, जो ओजोन गैस होती है इसका संकेत ओ थ्री होता है, इसको आवश्यक माना गया है। देखो विषैली भी है, देखो बात समझो कि अत्यंत विषैली गैस ओजोन को आवश्यक माना गया है, माने विषैली भी है और आवश्यक भी है, ठीक है। क्योंकि यह, क्योंकि यह आवश्यक क्यों है? क्योंकि यह, क्योंकि यह करती क्या है ये? क्या हानिकारक पराबैंगनी जो किरणें होती हैं, जो अल्ट्रावायलेट किरणें होती हैं, जो यूवी किरणें होती हैं, उन्हें ये अवशोषित कर लेती है ओजोन गैस, और कैंसर जैसी भयानक बीमारी नहीं हो पाती है। नहीं कैंसर हो जाएगा, ठीक है, नहीं तो कैंसर हो जाएगा। इसलिए विषैली तो है लेकिन फायदेमंद है। अब बच्चों, रहमान ने दो परखनलियों में ताजा तैयार चूने का पानी लिया और का और खा चिन्हित किया। तो मानो बच्चों, एक कोई रहमान नाम का लड़का है, उसने दो परखनलियां ली, उसने दो परखनलियां ली, ठीक है। तो परखनली ताजा चूने का पानी लिया, माने इसमें क्या लिया, C A O H whole two, ये होता है चूने का पानी। माने कलई को पानी में घोल दिया तो चूने का पानी अपना बन जाएगा, बन गया। परख नली बना रहे हैं, ठीक है। उसने का में, उसने का और खा चिन्हित किया। उसने का में स्ट्रॉ तरल पदार्थ पीने की नली द्वारा मुंह से हवा फूंकी और खा को उसी तरह रहने दिया। कुछ मिनटों के पश्चात का के चूने का पानी दूधिया हो जाता। समझो बात, एक का है एक खा है, ठीक है। तो <clears throat> का में उसने क्या किया, मुंह से, का में उसने क्या किया, मुंह से, ठीक है, उसने मुंह से, उसने मुंह से इसमें फूंका, हवा भेजी। और आप सभी जानते हैं, आप सभी जानते हैं कि हम जो गैस छोड़ते हैं सांस के द्वारा उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होती है। तो उसने क्या हुआ, इसने इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस भेजी। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है इससे क्रिया करती है, तो क्या बन जाता है, C A C O three, calcium carbonate बन जाता है, ठीक है। तो एक इस, इस कारण से ये जो का वाली परख नली है इस ये दूधिया हो जाती है, जबकि इसमें उसने कार्बन डाइऑक्साइड गैस नहीं भेजी है, इसमें फूंका नहीं उसने, तो कुछ नहीं होगा। तो क्या बोला उसने, निःश्वासित वायु में, तो जब हम सांस छोड़ते हैं, सांस छोड़ते हैं उसे बोलते हैं निःश्वासित वायु में कार्बन डाइऑक्साइड होती है, मतलब सी ओ टू होती है। जब सांस छोड़ते हैं मुंह से उसमें क्या होती है, सी ओ टू होती है। तो ये जो का परख नली है इसका जो चूने का पानी है वो दूधिया हो जाता है। किसके कारण, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण।
अब है आपका अगला प्रश्न, हमारे मुंह में, आपका मुंह है, सही बात है, कौन कह रहा है आपका नहीं है। हमारे मुंह में, हमारे मुंह में जो तरल स्रावित होता है, ठीक है, भोजन में मिलकर उसे चिकना और आसानी से निगलने वाला बना देता है, वह क्या है? तो समझो, आपके बत्तीस दांत होते हैं, आप मुंह में भोजन चबाते हैं तो उसमें लार मिल जाती है। क्या मिल जाती है? लार मिल जाती है। लार से भोजन जो है जल्दी निगल लेते हैं अपन, नहीं जल्दी जल्दी खाओ तो निगलेंगे नहीं, सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है। तो इसमें क्या मिल जाती है? लार, ठीक है। हमारे भोजन में जो तरल स्रावित होता है जो उसका नाम है लार। हमारे भोजन में लार निकलती है और जो भोजन को चिकना बनाती है, जिससे भोजन आसानी से जो है अपने गले से होते हुए आ, अपनी जो आहार नली है, पेट है, वहां तक पहुंच जाता है, ठीक है। अब है बच्चों अग्नाशयिक, इसे बोलते हैं पेनक्रियाटिक एंजाइम की पहचान कीजिए। एंजाइम माना होता है पचाने वाला। तो आपके घर में देख लेना, अगर भोजन पचाने के लिए कोई भी सिरप रखा हुआ है तो वो भोजन पचाने के काम में आएगा। एंजाइम की पहचान कीजिए जो प्रोटीन के पाचन, वही बात आ गई, प्रोटीन के पाचन माने प्रोटीन का पाचन करने वाला कौन सा एंजाइम है? तो बच्चों, तो प्रोटीन का पाचन ट्रिप्सिन करता है। प्रोटीन का पाचन ट्रिप्सिन एंजाइम करता है। कहां से निकलता है? अग्नाशय से निकलता है। अंग्रेजी में बोलते हैं पेनक्रियाज या पेनक्रियाटिक, ठीक है। प्रोटीन का पाचन कौन करता है? प्रोटीन का पाचन ट्रिप्सिन एंजाइम करता है, ठीक है। अब है बहुत अच्छा प्रश्न है, आप कभी डॉक्टर के पास गए होंगे तो डॉक्टर यहां पर, यहां पर वो लगा देता है, आ, उसे बोलते हैं स्टेथोस्कोप। तो वो उसमें क्या है आपका ब्लड, ब्लड आपकी बच्चों देखो, बच्चों समझो, आपके देखो धमनी भी हैं बच्चों और आपके सिराएं भी हैं। तो ये नलियां होती हैं, इनमें क्या बहता है? इनमें बहता है ब्लड, इनमें बहता है ब्लड। तो यहां जो पट्टा सा लगा देता है तो वो देखता है कितने प्रेशर से, कितने प्रेशर से आपका ब्लड बह रहा है। और देखो बच्चों आपका जो हृदय है कैसे गति करता है ये पता मुझे, तो इस तरह से गति करता है, इस तरह से। पहले देखो ये प्रकुंचन होगा, ये शिथिल होगा, प्रकुंचन शिथिलन, प्रकुंचन शिथिलन, प्रकुंचन शिथिलन, ये होता है, ठीक है। अब कह रहा है कि मनुष्य का सामान्य प्रकुंचन तथा अनुशिथिलन दबाव है, प्रकुंचन तथा अनुशिथिलन दबाव है।
प्रकुंचन, प्रकुंचन माने हृदय जो है ऐसे होगा, ऐसे होगा तो प्रेशर से रक्त जाएगा, प्रेशर से जाएगा। माने आपके पास दो वैल्यू है, 120 है और 80 है, ठीक है। जब वो हृदय प्रकुंचित होगा तो ब्लड जाएगा, ब्लड जाएगा तो कितना मान होगा 120, और जो प्रकुंचन होगा फिर वो हृदय शिथिल भी होगा, ठीक है, तो वो होगा फिर शिथिलन का 80 M M H G. H G माना होता है पारा, एच जी माना होता है पारा, ठीक है। तो मनुष्य का जो प्रकुंचन दाब होता है वो होता है आपका 120 और अनुशिथिलन होता है वो दाब होता है 80 एम एम एच जी, ठीक है। तो 120 एम एम एच जी और इस शिथिलन होता है 80 एम एम एच जी, ठीक है। ये प्रकुंचन वाला होता है, ये शिथिलन वाला होता है, माने अनुशिथिलन वाला होता है। तो ये ब्लड प्रेशर इससे वो चेक कर लेते हैं आपका। कम से कम देखो बच्चों 80 से कम नहीं होना चाहिए और 120 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये इसको ब्लड प्रेशर भी बोल सकते हो आप, ठीक है। अब गमले में लगे पौधे की समस्त पत्तियों की दोनों सतहों पर, अब क्या कह रहा है आपसे कि गमले में आपके घर है, गमले में आपके घर है पत्ती लगी है, गमले में आपके घर है एक पत्ती लगी है, एक का कितनी भी हो सकती है, ठीक है, तो एक पत्ती लगी है। अब वो कह रहा है दोनों सतह पर आपने वैसलीन लगा दी, वैसलीन जानते हो सर्दियों में आप जानते हैं, आपने वैसलीन लगा दी तो कौन सी प्रक्रियाएं प्रभावित होंगी? तो बच्चों आपको सभी पता है कि इनमें सांस लेने के छिद्र होते हैं, यानी ये श्वास लेते हैं। इनमें बच्चों पता है आपको स्टोमेटा होते हैं, इनकी नाक माने स्टोमेटा होते हैं, तो ये सांस लेते हैं। तो बच्चों देखो अगर आपने वैसलीन लगा दी तो श्वसन भी नहीं होगा, प्रकाश संश्लेषण भी नहीं होगा, उत्सर्जन भी नहीं होगा और बाष्पोत्सर्जन भी नहीं होगा। तो समझिए आप, अगर देखो बच्चों आपने वैसलीन लगा दी तो श्वसन भी नहीं होगा, प्रकाश संश्लेषण भी नहीं होगा, उत्सर्जन भी नहीं होगा और बाष्पोत्सर्जन भी नहीं होगा। ये सभी क्रियाएं बच्चों रुक जाएंगी, इसलिए आपका उत्तर सही है उपरोक्त सभी। अब है सामान्यतः पादप दिन के समय ऑक्सीजन और रात्रि के समय कार्बन डाइऑक्साइड निष्कासित करते हैं। आपने सुना भी होगा, आप सुना क्या होगा, आप तो गए होंगे। आप रात्रि के समय किसी पेड़ के नीचे जाना, आप रात्रि के समय किसी पेड़ के नीचे जाना तो अक्सर में क्या होगा ऐसे कि आप एक पौधा मान लो, पौधा मान लो, आप नीचे रात में जाओगे तो ये पौधा क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ता है, इसलिए क्या है, गर्मी लगती है, इसलिए क्या गर्मी लगती है, इसलिए क्या है, गर्मी लगती है। तो इसका जो उत्तर क्या निकालना है अपन को, सामान्यतः पादप दिन के समय ऑक्सीजन, रात्रि के समय कार्बन डाइऑक्साइड निष्कासित करते हैं, इसका कारण क्या है? तो इसका जो उत्तर सही है आपका 27 का दूसरा वाला ये सही है। पादप दिन में, दिन में श्वसन की तुलना में प्रकाश संश्लेषण तीव्र गति से करते हैं, जबकि रात में प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है। अब बच्चों आपके सामने है क्या होता है, क्या कह रहा है, क्या होता है जब सूक्ष्म जैविकीय संक्रमण के कारण जाइलम, बेसिल्स और पादप की वाहिकाएं अवरुद्ध हो जाती हैं। तो देखो इसका उत्तर क्या है वो थोड़ा सा समझ लो, क्या समझो इसको वो समझो। माने बीमार जो होते हैं, बीमार जो पहले इसका उत्तर आपको बता देते हैं, आ, वो देख लो आप, ये वाला आपका उत्तर सही है, ये वाला आपका उत्तर सही है। इसका उत्तर उत्तर कैसे निकालेंगे? देखो माने बैक्टीरिया वगैरह है, माने जैव के संक्रमण हो गया तो जो पौधा होते हैं अपने अपने क्या होती हैं, अपने बच्चों धमनी होती हैं और सिराएं होती हैं। पौधों में बच्चों इसी तरह दो नलिकाएं होती हैं जिन्हें अपन बोलते हैं जाइलम और, और एक को बोलते हैं फ्लोएम, एक को जाइलम एक को फ्लोएम। तो पूछ रहा है कि जो जाइलम है, जाइलम है वो क्या हो जाए, रुक जाए, अवरुद्ध हो जाए, इसमें रुकावट हो जाए, इसमें रुकावट हो जाए, इसमें रुकावट हो जाए तो क्या होगा? तो समझो, तो समझो बच्चों, इसको समझो बच्चों, इसको समझो, इसको समझो, यहां समझो, जो जाइलम है ये अवरुद्ध हो जाए तो पता है जाइलम करता क्या है? जाइलम बच्चों जल का संवहन करता है। जो पेड़ पौधे होते हैं, पेड़ पौधों में जड़ होती हैं, तो जड़ से पानी क्या है, पौधे में ऊपर जाता है, पत्तियों तक जाता है, तनों तक जाता है, ठीक है। तो और दिख भी रहा है, जा और ला दिख रहा है आपको, जल। तो जाइलम क्या करता है, जाइलम जल का संवहन करता है, जड़ से जड़ से पत्तियों के ऊपर की ओर गति नहीं होती है। जड़ से ऊपर पत्तियों की ओर पानी की गति नहीं होती है अगर जाइलम में रुकावट आ जाए। इसी तरह बच्चों परीक्षा में पूछ सकते हैं फ्लोएम का क्या काम है। फ्लोएम को ऐसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं बच्चों? फूड कहते हैं। फूड माना होता है भोजन। इसी तरह जो फ्लोएम है भोजन का संवहन करता है, भोजन का संवहन करता है। ये भी आपको पता होना चाहिए, पूछ सकते हैं। तो ये भी आपको पता चल गया है। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। साधारण सपाट एपिथेलियम जिसकी झिल्ली वर्णात्मक पारगम्य है। वर्णात्मक माना होता है जिसको किसी को जाने देना तो जाने देना, किसी को रोकना तो किसी को रोकना, तो वो होती है वर्णात्मक पारगम्य। तो ऐसी कौन सी है? ये होती है आपकी चपटी एपिथेलियम। तो चपटी एपिथेलियम जो होती है वो वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली होती है। अब बच्चों है मनुष्य में निषेचन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें, तो बच्चों जो निषेचन है होता क्या है, ठीक है, तो समझो इसमें, इसमें नर तथा मादा जनन कोशिकाएं आपस में मिलती हैं। तो देखो बच्चों क्या होता है निषेचन में, क्या होता है निषेचन में, क्या है नर युग्मक, नर युग्मक और मादा युग्मक, नर युग्मक मादा युग्मक ये आपस में मिल जाते हैं। इसको यहां लिखते हैं नर युग्मक और मादा युग्मक, ठीक है। ये क्या होती है? कोशिका होती है। ये आपस में मिल जाते हैं तो क्या बनता है? युग्मनज बनता है, और युग्मनज से आगे चलकर जीव बनता है, ठीक है। तो नर युग्मक मादा युग्मक क्या होती है? कोशिकाएं होती हैं। ये क्या होती हैं? कोशिकाएं होती हैं, ये कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। तो नर युग्मक मादा युग्मक आपस में मिलते हैं तो इसे बोलते हैं निषेचन। नर युग्मक मादा युग्मक आपस में मिलते हैं तो इसे बोलते हैं निषेचन, ठीक है। पूछ सकते हैं, अभी इससे संबंधित और प्रश्न आएंगे उनको समझेंगे अपन। अब एक पारितंत्र में अपघटक का चयन करें। अपघटक, अपघटक माना होता है मरे हुए जंतुओं को खाने वाला, मरे हुए जंतुओं को खाने वाला होता है अपघटक, ठीक है। तो आपके सामने जो देखो उदाहरण है, इसमें जो तीसरे नंबर का है कवक, कवक ये अपघटक का उदाहरण है। कवक को अपन फंजाई भी कहते हैं, या फिर आप इसे फफूंद भी कह सकते हैं। फफूंद जो रोटियों में लग जाती है, तो ये अपघटक का उदाहरण है आपका, ठीक है। बैक्टीरिया भी परीक्षा में पूछ सकते हैं अपघटक का उदाहरण, तो ध्यान रखना, तो बैक्टीरिया भी अपघटक का उदाहरण होता है, बैक्टीरिया भी अपघटक का उदाहरण होता है। तो इसका उत्तर आपको पता चल गया, ये वाला सही है। ये आपको साफ नहीं दिख रहा होगा, समझाते हैं। देखो टिहरी तथा अलमाटी, यहाँ अलमती लिखा है, तो देखो टिहरी बांध है जी, टिहरी बांध है, अलमाटी बांध है, इनकी ऊंचाई बढ़ाने के बहुत प्रयास करेगा कि इनको ऊंचाई बढ़ा दो, ठीक है। अब निम्नलिखित में से सही कथन का चयन करो जो बांधों की ऊंचाई बढ़ने का परिणाम हो सकते हैं। क्या समस्या हो सकती है? देखो एक क्या समस्या हो सकती है, तो पहले देखो इसका जो उत्तर बच्चों ए वाला सही है, ठीक है। अब जो पहला जो सही क्यों है, क्षेत्र की स्थलीय वनस्पति तथा जीव जंतु पूर्णतः नष्ट हो जाएंगे क्यों, वो पानी भर जाएगा। दूसरा एक क्यों सही है, क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों एवं घरेलू जानवरों का विस्थापन होगा। तो बच्चों क्या होता है, जब पानी के लिए बांध बनता है तो हजारों गांव के गांव खाली करवा दिए जाते हैं, तो वो विस्थापन भी होता है। वनों का कटाव, पानी भर जाएगा तो वनों का कटाव तो होगा ही, ठीक है। इसलिए आपका ये वाला सही यहाँ पर, आपका ये वाला सही यहाँ पर हो जाता है। अब है चिपको आंदोलन, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान में हमेशा आता है। चिपको आंदोलन कौन महत्वपूर्ण संदेश प्रसारित किया गया था? तो बच्चों उत्तराखंड में एक चमोली नाम का जिला है, वहां पर कहा है क्रिकेट का बल्ला बनाने के लिए जंगल को काटने की अनुमति उनको मिल गई। तो वहां के जो गांववासी थे वो पेड़ों से चिपक गए थे, वो पेड़ों से चिपक गए थे, इसलिए इसका नाम होगा चिपको आंदोलन, ठीक है। तो वहां उस समय सुंदरलाल बहुगुणा, इन्होंने बहुत प्रयास किया था, इन्होंने सब लोगों को इकट्ठा किया, माने पूरे समुदाय को इन्होंने इकट्ठा किया। इन्होंने वहाँ के उस गांव के आसपास जितने लोग थे सबको बताया कि ये अपने पेड़ कटने वाले हैं, तो समुदाय को इन्होंने इकट्ठा किया और सब लोग पेड़ों से चिपक गए। अब पेड़ काटने वाले लोग आए तो क्या करते, आदमियों को काट देते क्या, ठीक है। तो इसमें होगा वन संरक्षण प्रयासों में समुदाय को सम्मिलित करना, तो ये आपका तैंतीस का जो है पहला सही हो जाता। वन संरक्षण माने वनों को बचाने के प्रयास के लिए पूरे समुदाय को सम्मिलित करना, ये आपका उत्तर यहाँ पर सही हो जाता है।
अब है आपका अगला प्रश्न, बहुत अच्छा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझो, समझने से आएगा और वार्षिक परीक्षा में आता रहता है। निम्न आरेख में, ये आरेख बना हुआ है आपका, मनुष्य में लिंग निर्धारण का प्रारूप दर्शाता है। ये दो, ये अभी आप तो को रटना नहीं, रटना नहीं। एक्स एक्स हो गया और एक्स वाई हो गया, समझना। एक्स एक्स हो तो वो लड़की होती है और एक्स वाई वो लड़का होता है। तो एक्स जो है एक्स से मिलेगा तो एक्स एक्स एक तो ये बन जाएगा, ए एक्स जो है यहाँ वाई मिलेगी तो एक्स वाई ए हो जाएगी, समझना बात। अब ए वाला एक्स है, ए वाला एक्स है, इसको यहाँ से होगा, जो एक्स है ऐसा आएगा यहाँ पर, एक्स यहाँ पर आएगा तो पहले इससे मिलेगा तो ए बी एक्स बन जाएगा, ठीक है। और एक एक्स तो ये हो गया, अब ए बाय ए बाय वाला है, जे बाय वाला है, बाय वाला एक्स से मिलेगा तो एक्स बाय, ठीक है। देखो इस तरह से बनते हैं। अब यहां आप देखो एक दो तीन चार, दो तीन चार, एक लड़की है और चौथा लड़का है, यही इसमें लिखा हुआ है। पहली जो है लड़की है, पहली जो आपकी लड़की है और चौथे नंबर का आपका लड़का है, क्योंकि यहाँ एक्स वाई लिखा हुआ है, यही आपको इसमें पूछा था। तो ऐसे ही बनाना था, क्या समस्या थी? कोई समस्या नहीं थी, परीक्षा में आया तो सब बना लेना आप। अब चित्र में दिखाए गए जंतु के लक्षणों का परीक्षण करके वर्ग का चयन कीजिए। जितने भी कीड़े मकोड़े होते हैं, जोंक, जोंक हो गई, कांतर हो गई, जोंक है, कांतर है, हम कॉकरोच है, ठीक है, ये सब क्या होते हैं? ये सब आर्थ्रोपोडा जंतु होते हैं, ये सब आर्थ्रोपोडा होते हैं, आर्थ्रोपोडा होते हैं। अब है बच्चों, उर्वरक के संबंध में बताओ। उर्वरक माना होती है खाद, उर्वरक माना होती है खाद, खाद की बोरी होती है, तो बोरी जो होती है खाद की, उस पे आपने देखा होगा N P K, nitrogen phosphorus potassium. जो खाद की बोरियां होती हैं उन पर लिखा रहता है एन पी के माने नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, ठीक है। तो ये पूछ रहा है आपको सही कथन बताना है, सही कथन बताना है। तो यहाँ पहला अपन देखते हैं उर्वरक व्यावसायिक तौर पर, पहला देख रहे हैं अपन, उर्वरक व्यावसायिक तौर पर निर्मित पौधों के पोषक तत्व हैं, सही बात है, जिसमें नाइट्रोजन होता है, फास्फोरस होता है, पोटेशियम होता है, एक आपका सही हो गया, ठीक है। अब अपन देखते हैं उर्वरकों में उच्च मात्रा में जैविक पदार्थ और न्यून मात्रा में पोषक तत्व उपस्थित होते हैं।
ये गलत हो गया। तो इसका जो उत्तर है आपका ए वाला सही है, छत्तीस का आपका तीसरा ये सही है, ये सही है आपके, क्योंकि यह उत्तम वानस्पतिक वृद्धि को सुनिश्चित करता। आपके खेत में माना कि धान लगी है, आपने जैसे ही उसमें जिंक दी या खाद दी तो एकदम से वो हरी हो जाती है, माने उसकी जो वनस्पति वृद्धि है वो अच्छी होती है, पेड़ पौधे अच्छी वृद्धि करते हैं, ठीक है। तो उर्वरकों के संबंध में ये बातें सही हो गई हैं। तो तीसरा ही छत्तीस का सही है। अब सैंतीस नंबर का प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा खनिज पदार्थ, निम्नलिखित में कौन सा खनिज पदार्थ जंतुओं के अंतः कंकाल तथा बाह्य कंकाल का निर्माण करता है? तो इसका उत्तर सही है कार्बोनेट के लवण, कार्बोनेट के लवण। इसको ऐसे समझो आप कि जो, जो अंडा होता है, अंडा, अंडा का जो आसपास का खोल होता है वो भी कार्बोनेट से बना होता है, कार्बोनेट से बना होता है। अगर आप अंडे को फोड़ते नहीं हैं तो उसमें कुछ दिनों बाद बच्चा भी हो जाता है। वही पूछ रहा है कि विभिन्न जंतुओं का अंतः कंकाल, अंतः कंकाल कार्बोनेट के लवण, कार्बोनेट माना होता है सी ओ सी ओ थ्री, तो जो अंडा होता है वो इसी से बना होता है, ठीक है। ये हुआ, इसे बोलते हैं कार्बोनेट। तो कार्बोनेट के लवण इसका आपका ये सही है। तो कई जंतुओं का अंतः कंकाल बाह्य कंकाल कार्बोनेट का बना होता है।